सबी बक्तों को शिरी शिवाय नमस्तो ब्याम हर हर महादेव सबसे पहले तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर कर दीजिए आज शिवरात्री और प्रदोश का दिन है तो इस दिन क्या आप ये पाज बेल पत्र वाला उपाय जानते हैं बारो महिनों की बारो शिवरात्री पर ये उपाय किये जाता है बारो महिनों की बारो शिवरात्री का ये नियम है और ये नियम यदि आपने बनाया है तो इस नियम में आपको क्या करना होता है आपके घर परिवार के किसी सदेशे को भी साथ में लेना होता है क्योंकि यदि मालनी जी किसी शिवरात्री आप ये उपाए नहीं कर पाते यानि कि ये नियम नहीं पूर्ण कर पाते तो आपके जगे पे यदि वो दूसरे वेक्टी जो आपके साथ इस नियम में था वह ये नियम पूर्ण करके आता है यानि कि वो पाज बेल पतर समर्पित करके आता है तो आपका नियम खंडित नहीं होता जैसे आपने तीन शिवरातरी ये नियम मनाया और तीन शिवरातरी नियम मनाने के बाद में चोती शिवरात्री यानि चोतнаком मैंने में आप नहीं जा पाते तो फिर जो आपके साथ वाले वेक्ती है वो जाता है तो फिर इस कफल आपको भी प्राप्त हो जाता है और आपका वो नियम नहीं तूटता है तो सबसे पहले पाँच बेल पत्र जो आपको समर्पित करने है बारा महीने की बारा शेवरात्री पर खुद का गर नहीं है नौकरी नहीं है या कोई मनोकामना है कोई सी भी मनोकामना ही क्यों नहों आपकी आप ये बारा महीने की बारा शेवरात्रियों का पाँच बेल पत्र वाला उपाय जरूर करें सबसे पहला बेल पत्र आपको समर्पित करना है माता अशोक सुन्दरी के स्थान पर ये पहला बेल पत्र कहां पे समर्पित करना है तो जैसे आप ये पूरा भागी मातब पारवती का हस्त कमल है लेकिन वो जो आपको बेल पत्र समर्पित करना है वो समर्पित करना है इस जगा पे है और इस जगा पे भी कैसे समर्पित करना है जैसे कि बेल पत्र की बीच वाली ये शिवलिंग वाला भाग है ये इन दोनों पत्तियों के बीच में आ जाएगा और बीच वाली जो पत्ति है वो शिवलिंग की तरफ हो जाएगी दूसरा बेल पत्र इस प्रकार से आपको समर्पित करना है कि दोनों पत्तियों के बीच में शिवलिंग हो यदि यहाँ पे आप बेल पत्र रखेंगे तो ही ये बेल पत्र इस प्रकार से समर्पित हो पाएगा कि दोनों पत्तियों के बीच में शिवलिंग हो तीसरा जो बेल पत्र आपको समर्पित करना है वो करना है भगवान चंकर के शिवलिंग पे शिवलिंग पे बेल पत्र समर्पित करते समय किसी भी स्थान पर बैठे हो यदि शिवलिंग के पीछे यानि कि जलाधारी के विपरीद में हो पुर्व दिशा में, पस्टिम दिशा में, किसी भी दिशा में हो जब बेल पत्र शिवरिंग पे सब चड़ाये जाएगा तो उसकी डंडी को आपके विप्रीज में यानि कि यदि आप इस स्थान से समर्पित कर रहे हो बेल पत्र तो डंडी इस तरफ होगी और यदि जलादारी के सामने से, यानि कि जलादारी के सामने से यहां से बेल पत्र चड़ा रहे हो तो बेल पत्र इडंडी जलादारी के पीछे के तरफ होगी यह हो गया तीसरा बेल पत्र अब तीसरे बेल पत्र के बाद चोथा जो बेल पत्र आपको समर्पित करना है वो कहां पर समर्पित करना है जहां से जल भैकर जाता है जहां से जल भैकर जाने का मतलब जैसे जल यहां से नीचे गिरा और नीचे गिरने के बाद में इस स्थान से भैकर जाता है तो इस पूरे नंदी जी का जो एक पैर उपर उटा हुआ होता है ये जो एक पैर उपर उटा हुआ है इस पैर के उपर समर्पित करना है पाँचवा और अंतिम बेल पत्र तो ये पाँच बेल पत्र आपको शिवरात्री के दिन समर्पित करना है बारो महिनों की बारा शिवरात्रियों का य प्रतेक शिवरात्री यानि 12 महीने की 12 शिवरात्रियों को संतान की कामना के लिए ये नियम मनाया जाता है और ये नियम है पार्तिफ शिवलिंग की पूजा विदी का पार्तिफ शिवलिंग की पूजा की जाती है और पार्तिफ शिवलिंग का निर्मान करके रात्री होने से पहले उस पार्तिफ शिवलिंग का विसर्जिन कर दिया जाता है पार्तिफ शिवलिंग संतान प्राप्ति के लिए बनाया जाता है और जब आप पार्तिफ शिवलिंग का निर्माण कर रहे हो तो इसमें आपको तीन वस्तुएं तीन में से कोई एक वस्तुएं मिलानी होती व कुछ भी एक हो तो आप पार्तिव शिवलिंग का निर्माण करते समय उसमें डालिए संतान की कामना के लिए ये तीनों में से एक वस्तू डालिए ये ये तीनों है आपके पास में तो आप तीनों डाल सकते हैं तो संतान प्राप्ति के लिए पार्तिव शिवलिंग का निर्मान करोगे तब उसमें इन तीम में से कोई भी एक वस्तु डालना और उसके बाद पार्तिव शिवलिंग का निर्मान करके अच्छे से पूजन अर्चना करके उसकी पार्तिव शिवलिंग का विसर्जन कर देना ये भारा महीने की बारा शिवरात्रियों का नियम है जिन मातों बेनों को संतान की कामना है वे इस पार्तिव शिवलिंग का धिर्मान करके उस पार्तिव शिवलिंग की पोचन रचना करे और संतान प्राप्ति की कामना करे निश्चे तुरूप से बाबा आपकी जोली जरूर जरूर करेगा यदि अभी तक आपने ये नियम प्रारंब नहीं करा है तो आज जो शिवरात्री है उसी से आप ये नियम प्रारंब कर सकते हैं और नियम प्रारंब करके आज से ये नियम बना सकते हैं आने वाली शिवरात्रियों पर ये नियम जरूर करें सभी वक्तों को शि श्री शिवाय नमस्तु प्याम, हर हर